नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Amit anku पर। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ H P S S C H P G K series 2017 के जो क्वेश्चन थे एच पी जी के के, उसका सेकंड पार्ट। तो सेकंड पार्ट आज हम डिस्कस करेंगे इसका। तो जिसने मेरा first part नहीं देखा है तो वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं सेकंड पार्ट। तो पहला क्वेश्चन है, शिपकिला दर्रा किस जिले में स्थित है? तो शिपकिला दर्रा किस जिले में स्थित है? ये है लाहौल स्पीति में। तो ऑप्शन सी करेक्ट है। तो शिपकिला दर्रा कहाँ पे है? लाहौल स्पीति में। और इसकी जो हाइट है वो है 4500 मीटर। तो बाकी जो जितने भी दर्रे हैं लाहौल स्पीति में उनकी बात करें हम तो जैसे कि लालूनी जोत, लालूनी जोत जोड़ती है लाहौल और स्पीति को। उसके बाद पीन पार्वती, पीन पार्वती जोड़ता है कुल्लू और स्पीति को। उसके बाद है जैसे कुगती दर्रा, तो कुगती दर्रा जोड़ता है लाहौल और भरमौर को। फिर छोबी दर्रा लाहौल और भरमौर को। इसके अलावा कुंजुम दर्रा, बारालाचा दर्रा और शिपकिला दर्रा, तो ये कहाँ पे है? लाहौल स्पीति में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में कुनिहार घाटी स्थित है? तो कुनिहार घाटी स्थित है सोलन में। तो लेटेस्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो आजकल जैसे पूछ रहे हैं कि चुराह घाटी कहाँ पे है, तो चुराह घाटी है चंबा में। और इसके अलावा चुहार घाटी कहाँ पे है, तो चुहार घाटी है मंडी में। और बात करें हम दून और स्प्रून घाटी, तो दून और स्प्रून घाटियाँ हैं सोलन में। और क्यारदा दून घाटी जो है वो है सिरमौर में। तो किस पर्वत श्रृंखला में खजियार झील स्थित है? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन सी धौलाधार। तो बात करें हम खजियार झील की, तो यह है चंबा जिले में। और खजियार को हिमाचल प्रदेश का स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है। तो ये नाम दिया गया था पी ब्लेजर द्वारा। और ये विश्व का एक सौ साठवां स्थान है, एक सौ साठवां स्थान जिसे मिनी स्विट्ज़रलैंड का दर्जा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ तब कहलूर राज्य का शासक कौन था? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी हीराचंद। तो बात करें अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में, तो तब शिमला के डिप्टी कमिश्नर कौन थे? तो क्वेश्चन आता है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान शिमला के डिप्टी कमिश्नर कौन थे? तब इसका आंसर आएगा लॉर्ड विलियम हे। इसके अलावा जो क्वेश्चन पूछा जाता है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश सेना के कमांडर इन चीफ कौन थे? तब इसका आंसर आता है general George Anson. Next question, Kangra का एकलौता इकलौता मंदिर कौन सा था जो महमूद गजनवी के आक्रमण द्वारा नष्ट हो गया था? तो ये हुआ था कांगड़ा का ब्रजेश्वरी मंदिर। तो महमूद गजनवी जो थे, महमूद गजनवी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था। तो कांगड़ा पे उन्होंने आक्रमण किया था एक हज़ार नौ ईस्वी में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 162, जसवां राज्य की राजधानी थी। तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन डी राजपुरा। तो जसवां राज्य की राजधानी थी राजपुरा में। तो बात करें हम जसवां राज्य की, तो जसवां राज्य की जो स्थापना की थी आ, वो वो की थी कांगड़ा के कटोच वंश के राजा पूर्वचंद द्वारा 1170 ईस्वी में। तो पूर्वचंद द्वारा की गई थी 1170 ईस्वी में। तो जसवां रियासत जो थी वो थी कांगड़ा, कांगड़ा से टूटकर बनने वाली पहली रियासत। तो निम्न में से कौन पझोता आंदोलन के साथ संलग्नित नहीं है? तो इसका जो आंसर है option D Shivanand Ramol. Next question है 164, शिमला की सर्वप्रथम बैंक कौन सी थी? तो which was the first bank in Shimla. तो इसका जो आंसर है वो है option C Alliance Bank of Shimla. तो मणिमहेश यात्रा है एक, तो इसका जो आंसर है ऑप्शन ए स्टेट फेयर। तो मणिमहेश यात्रा जो है ये चंबा जिले से संबंधित है और ये राज्य स्तरीय त्यौहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 158, गुरु घोट गुरु घंटाल गोम्पा पूर्णतः निर्मित है। गुरु घंटाल गोम्पा जो बना है, तो आई थिंक इसका जो आंसर है ऑप्शन ए वुड, लेकिन आप इसको क्रॉस चेक कर सकते हैं क्योंकि आंसर की जो इसकी मेरे पास नहीं है, तो इस यानी कि इस पोस्ट कोड की जो आंसर की मेरे पास नहीं है, तो आई थिंक इसका जो आंसर आएगा वुड। तो बुक में भी इसका आंसर जो है नहीं है, तो जिक्र नहीं है बुक में भी कि किससे ये बना है। तो बाकी बात करें हम गुरु घंटाल गोम्पा की, तो ये जो है चंद्रा और भागा नदियों के संगम पर तुपचली गांव में स्थित है और जिसकी स्थापना की थी गुरु घंटाल गोम्पा की स्थापना की ही आठवीं सदी में गुरु पद्मसंभव ने। तो इसका आंसर आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 159, समुद्र द्वीप किस झील का लक्षण है? तो sea island is a feature of lake. तो फ्रेंड्स इस जो है next question sea island is a feature of lake, तो समुद्र द्वीप किस झील का लक्षण है? तो इसका आंसर भी डाउटफुल है क्योंकि बुक में भी आप देख सकते हैं कि बुक में दिखा होता है कि पराशर झील, तो पराशर झील में क्या है, एक चंद्राकार गोलाकार टापू है और जो रिवालसर झील है उसको कहते हैं तैरते हुए टापुओं की झील। तो इस इन चार ऑप्शनों में ना पराशर झील है ना रिवालसर झील, तो इसका भी आंसर जो है डाउटफुल है। तो अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तो sea island is a feature of lake, तब भी आपको क्या बताएगा वो रिवालसर झील या पराशर झील। तो बात कर लेते हैं इन झीलों की। तो कुमारवा झील कहाँ पे है? ये है मंडी ज़िले में स्थित है। और बात करें डल झील की, तो डल झील जो है वो कांगड़ा में स्थित है। और जो गोविंद सागर झील है वो है हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी कृत्रिम झील जो कि बिलासपुर ज़िले में है और सतलुज नदी पे स्थित है। और बात करें हम चंद्रताल झील की, तो चंद्रताल झील जिसको क्या कहते हैं, लोहित्य सरोवर भी कहा जाता है। तो ह्वेनसांग ने इसको नाम दिया था लोहित्य सरोवर और ये झील है लाहौल स्पीति में और इस झील से चंद्र चंद्रा नदी का उद्गम होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, wild flower hall was the residence of, तो वाइल्ड फ्लावर हॉल किसका निवास स्थान था? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी लॉर्ड किचनर का। इसके बाद जो हम पोस्ट कोड शुरू कर रहे हैं, पोस्ट कोड 503 के HP GK questions. तो फर्स्ट क्वेश्चन है, गोलू प्रसिद्ध चित्रकार था। तो Golu was a famous painter of, तो गोलू प्रसिद्ध चित्रकार था ऑप्शन डी नूरपुर का। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि नैनसुख और मनकू किस चित्रकला शैली से जुड़े हुए थे? तो गुलेर चित्रकला शैली से। और एक पूछा जाता है कि सजनू किस रियासत का चित्रकार था? तो सजनू था कुल्लू रियासत का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु गोविंद सिंह ने कभी यात्रा नहीं की। तो इसका जो आंसर है ऑप्शन ए, तो गुरु गोविंद सिंह कभी भी धर्मशाला नहीं आए थे। तो बात करें हम गुरु गोविंद सिंह की यात्राओं के बारे में, तो गुरु गो, जब गुरु गोविंद जब गुरु गोविंद सिंह ने आई थिंक सिरमौर के राजा थे, तो सिरमौर की यात्रा की थी, तब सिरमौर के राजा थे मेदिनी प्रकाश। और जब गुरु गोविंद सिंह ने मंडी की यात्रा की थी, तो मंडी की यात्रा के समय मंडी के राजा थे राजा सिद्धसेन। इसके अलावा जो अदर क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि जैसे भंगानी का युद्ध कब हुआ था, तो भंगानी का युद्ध हुआ था सोलह सौ छियासी ईस्वी में। तो सोलह सौ छियासी ईस्वी में भंगानी का युद्ध हुआ था। तो ये हुआ था गुरु गोविंद सिंह और कहलूर के राजा भीमचंद के बीच भीमचंद के बीच में। और एक क्वेश्चन जो पूछा जाता है कि गुरु गोविंद सिंह ने दशम ग्रंथ की रचना किस शहर में की थी? तो पांवटा साहिब में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the only Sainik school in Himachal Pradesh is at, तो हिमाचल प्रदेश का एकमात्र सैनिक स्कूल कहाँ पे स्थित है? तो ये कहाँ पे है? सुजानपुर टिहरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the river Ravi rises from, तो रावी नदी का उद्गम स्थान कौन सा है? तो रावी नदी जो निकलती है, तो रावी नदी कहाँ से निकलती है? धौलाधार से। तो धौला धौलाधार में कहाँ से? तो रावी नदी रावी नदी निकलती है बड़ा बंगाल से, जो कि कांगड़ा में स्थित है। क्वेश्चन रावी नदी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि रावी नदी का वैदिक नाम क्या था? तो रावी नदी का वैदिक नाम था पुरुषानी और रावी नदी का संस्कृत नाम था इरावती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the book Kinnar Desh was written by, तो पुस्तक किन्नर देश किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन बी राहुल संस्कृत्यायन द्वारा। तो बात करें हम जीडी खोसला, तो जीडी खोसला की जो फेमस बुक है, तो इनकी बुक का नाम है हिमालयन सर्किट। तो क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि हिमालयन सर्किट पुस्तक किसने लिखी है? तो जीडी खोसला ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुकेती जीवाश्म उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो यह है सिरमौर में, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, there is a large fish farm at, तो एक बड़ा फिश फार्म कहाँ पे है? तो ये है ऑप्शन बी दियोली में। तो दियोली कहाँ पे है? बिलासपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने अपने अनेक महीने कहाँ पे गुजारे थे? तो इसका आंसर है option C Dalhousie. Next question है, वेयर इज़ भुंडा हेल्ड, तो भुंडा उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो ये ये मनाया जाता है निरमंड में, कुल्लू निरमंड, कुल्लू के निरमंड में। तो भुंडा उत्सव जो है परशु भुंडा संबंध भुंडा का संबंध जो है परशुराम जी की पूजा से है और भुंडा उत्सव जो है बारह वर्ष के बाद मनाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 160, स्पीति के बारे में ये किसने कहा कि ये स्थल मनुष्यों का स्थल नहीं है? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन डी रुडयार्ड किपलिंग। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन है ग्यास चोटी कहाँ पे है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर थोड़ा डाउटफुल है क्योंकि आंसर की में इसका आंसर दिया गया है स्पीति घाटी और जबकि हिमाचल दर्पण में इसका आंसर दिया गया है पांगी घाटी। तो जब मैंने गूगल में सर्च किया तो गूगल में भी कई जगह पांगी घाटी और कई जगह स्पीति घाटी में स्पीति घाटी इसका आंसर दिया गया है। तो इसका आंसर जो है वो डाउटफुल है। अगर इस किसी को इसका आंसर पता है, करेक्ट करेक्ट आंसर क्या है इसका, तो कमेंट बॉक्स में बता सकता है। तो नेहरू कुंड स्थित है, तो नेहरू कुंड कहाँ पे है? ये मनाली में। तो याद रखना कि नेहरू कुंड और अर्जुन गुफा कहाँ पे है? मनाली में। और ब्यास गुफा है बिलासपुर में और अप्सरा कुंड जो है वो है कांगड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल कितना है? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन ए पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन फिफ्टी सिक्स, तो हिमाचल प्रदेश से कुल राज्यसभा सीटें कितनी हैं? तो टोटल राज्यसभा सीटें कितनी हैं हिमाचल प्रदेश से? तीन। और बात करें हिमाचल प्रदेश से कुल कुल लोकसभा सीटें कितनी हैं? तो चार। और क्वेश्चन आता है कि हिमाचल प्रदेश से संसद के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो लोकसभा प्लस राज्यसभा यानी कि तीन प्लस चार सात, टोटल सात सीटें। और और बात करें विधानसभा की तो हिमाचल प्रदेश में है विधानसभा की सिक्सटी एट सीट्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है first governor of Himachal Pradesh was, तो हिमाचल प्रदेश का प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो S Chakravarti, option D correct answer है। तो बात करें हम ऑप्शन ए की, डॉक्टर वाई एस परमार, तो ये थे हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री। Option C K L Mehta, तो के एल मेहता कौन थे? हिमाचल हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम मुख्य सचिव यानी कि chief secretary K L Mehta. और एन सी मेहता कौन थे? तो एन सी मेहता कौन थे? हिमाचल प्रदेश के फर्स्ट चीफ कमिश्नर, तो हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य प्रथम मुख्य आयुक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है the state tree of Himachal Pradesh, तो हिमाचल प्रदेश का राज्य वृक्ष है, तो इसका आंसर है ऑप्शन डी देवदार। और बात करें हम ऑप्शन ए की, तो ये क्या है? पिंक रोडोडेंड्रॉन, तो इसको बोलते हैं हम हिमाचल प्रदेश का राजकीय पुष्प। तो राज्य वृक्ष हो गया देवदार और राज्य पक्षी है हमारा जोजू राना और राज्य पशु कौन सा है? बर्फीला तेंदुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिडिंबा मंदिर किसके नज़दीक स्थित है? तो इसका जो आंसर है option D Manali. Next question है the Tons is the feeder of the river, तो टोंस कौन सी नदी की एक सहायक नदी है? तो टोंस किसकी सहायक नदी है? यमुना की, ऑप्शन डी। तो 163 का आंसर है option C Ratesh. Next question 164, Himachal Pradesh के बिलासपुर जिले में बोले जाने वाली बोली कौन सी है? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन डी कहलूरी। और बात करें हम महासूबी बोली की, तो महासूबी बोली बोली जाती है ये आ, सोलन जिले में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Spiti and Kinnaur are separated from Tibet by. तो स्पीति और किन्नौर कि, आ, किसके द्वारा तिब्बत से पृथक होते हैं? इसका आंसर है ऑप्शन सी जास्कर पर्वतमाला से। तो क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि जास्कर पर्वत श्रेणी हिमाचल प्रदेश को खालिस्तान से अलग करती है, तो आंसर आएगा तिब्बत से। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी कसोल। तो सतलुज नदी बिलासपुर जिले में कहाँ से प्रवेश करती है? कसोल से। नेक्स्ट क्वेश्चन 152, देईकुंड इसके समीप एक स्थान है। देईकुंड स्थान कहाँ पे है? डलहौजी में। नेक्स्ट क्वेश्चन 153, तो 153 क्वेश्चन है, सत्रह सौ छियासी ईस्वी में किश्तवाड़ राज्य के अधिग्रहण में चंबा सेना का नेतृत्व किसने किया था? इसका जो आंसर है ऑप्शन डी जीत सिंह ने। तो 154 का है आंसर, मोहम्मद तुगलक द्वारा किस वर्ष कांगड़ा किला जीता गया था? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए तेरह सौ सैंतीस ईस्वी में। तो जब मोहम्मद बिन तुगलक के आक्रमण के से क्वेश्चन आता है कि मोहम्मद बिन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक के आक्रमण के समय कांगड़ा का राजा कौन था, तब आंसर है आएगा इसका ऑप्शन सी पृथ्वी चंद। इसके अलावा जो है फिरोज शाह तुगलक ने कांगड़ा किले को कब जीता था? तो वो जीता था तेरह सौ इकसठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन काल में रामपुर बुशहर राज्य की राजधानी थी। इसका आंसर है option C Kamru. Next question 156, उन्नीस सौ सैंतीस में सिरमौर प्रजामंडल का प्रथम अध्यक्ष कौन बना? तो इसका जो आंसर है option C Chaudhary Sherjang. Next question है, grammar school in Shimla was located at. तो शिमला में व्याकरण विद्यालय कहाँ पे स्थित है? तो आंसर की में इसका आंसर दिया गया है ऑप्शन सी कैथू। तो friends next question, next PDF, sorry next जो क्वेश्चन पेपर है वो है जिसका पोस्ट कोड 513। तो उसके डिस्कस करते हैं हम एचपीजी के क्वेश्चन। तो महाराजा रणजीत सिंह ने किसकी यात्रा की थी? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी ज्वालामुखी। तो आपको याद होगा कि महाराजा रणजीत सिंह और संसार चंद के बीच में 1809 में ज्वालामुखी की संधि हुई थी। नेक्स्ट, चिनाब नदी का स्रोत क्या है? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन सी बारालाचा दर्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेणुका किसके साथ जुड़ी हुई है? तो इसका जो आंसर है option D Parshuram. Next question 162, ship Shipki दर्रा किस जिले में स्थित है? तो फर्स्ट क्वेश्चन यही था, इसका जो आंसर है ऑप्शन सी लाहौल स्पीति। तो कांगड़ा पेंटिंग पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका आंसर है option C M S Randhawa. तो और बात करें हम ऑप्शन बी काल खंडेलवाल की, तो काल खंडेलवाल ने पुस्तक लिखी है पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग। और बात करें हम ऑप्शन डी की ओसी होंडा, तो ओसी ओ एन हांडा ने पुस्तक लिखी है, आ, पुस्तक का नाम है बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज। तो ओ एन हांडा द्वारा पुस्तक लिखी गई है बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में किलाड़ स्थित है? तो ये है ऑप्शन डी चंबा में। हाँ तो फ्रेंड्स part-2 के लिए यानी कि आज के लिए इतने क्वेश्चंस काफ़ी हैं। तो बाकी जो नेक्स्ट क्वेश्चंस होंगे, नेक्स्ट पार्ट जो आएगा वो कल तक आ जाएगा। तो अभी भी काफ़ी ज़्यादा, अभी सिक्सटी टू पेजेस जो है पीडीएफ के हैं, वो सिक्सटी टू पेजेस में अभी तक हमने जो कंप्लीट किए हैं वो हैं सिक्सटीन पेजेस। तो अभी भी काफ़ी टाइम लगेगा और पीडीएफ आपको तब प्रोवाइड होगी जब ये पूरी की पूरी पीडीएफ जो इसकी वीडियो बन जाएगी। फ्रेंड्स इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो भी तैयारी कर रहे हैं H P S S C, H P S S C की, तो उनका तक ये वीडियो पहुंच जाए। और जिन्होंने first part नहीं देखा है वो कृपया first part देख लें।